जय महाकाल दोस्तों, मैं बंटू शर्मा यूट्यूब के माध्यम से आप सबों के बीच यह एक पूछा लेने का मंत्र जो आप लोगों ने पूछा था। पर यह जो मंत्र है और भी बहुत सारे कामों में आता है, पर ये आज जो है ये मिट्टी के द्वारा किस तरह से गंध के ज्ञान द्वारा यह पता किया जाता है कि अगले के घर में कौन सी शक्ति लगाई गई है, तो इसका यह प्रमाणित प्रयोग मैं बता रहा हूँ। पर इस मंत्र को कम से कम अभी जो पूर्णिमा आ रही है या कोई भी पूर्णिमा में कम से कम 108 बार जप लें और जप के हवन कर ले तो ये आजीवन मंत्र काम आता है। और इस मंत्र के द्वारा पहले तो दो सामग्री की ज़रूरत पड़ती है, जो कि पहला खस का जड़ होता है, जो एक पौधे होते हैं खस का, अगर वो ना मिल पाए तो पंसारी की दुकानों में मिल जाता है, बहुत आसानी से ही मिल जाता है, पाँच रुपये का बहुत ही हो जाता है। तो वो खस का जड़ ले लेना है। जो व्यक्ति के घर में अगर कोई लगाई गई शक्ति है तो उसे ही कहना है कि लेकर आएँ उसे और अपने घर की मिट्टी लेकर आएँ। अब जब लेकर आ जाएँ तो एक हाथ में बोले उस खस का जड़ को पकड़े, एक हाथ में मिट्टी को पकड़े। जैसे कि बाएं हाथ में मिट्टी को पकड़ ले और दाएं हाथ में खस के जड़ को। तो बाएं हाथ में जो मिट्टी है उनको बोले कि अपने सर से सात बार उतार कर अपने हाथों में ले ले। आप जब अपने हाथों में मिट्टी को ले लेंगे, खस के जड़ को बोलिए कि दबाए रखना है आपको अपने हाथों में। अब ये मंत्र जो है इक्कीस बार पढ़ के उस मिट्टी के ऊपर फूकना है और सूंघ कर देखना है मिट्टी से कौन सी गंध आती है। अगर मान लीजिए गंदे चमड़े के गंध आते हैं तो कोई मसानी क्रिया की गई है, जो कि मसान लगाया गया है, जो कि मरी माता या कोई काली की शक्ति ऐसे लगाई गई है, इस गंध के माध्यम से ये पता चलता है। अगर जलने के बू आए तो किसी बाण का प्रयोग आपके घर में किया गया है, कोई बाण चलाई गई है। अगर आपके घर में मान लो कोई मांस के गंदगी तरह के बू आते हैं तो इसका मतलब घर में किसी तरह का कलवा मसान, कच्चा मसान लगाया गया है। अगर मान लीजिए कपूर के जैसे गंध आते हैं तो ये देव पितरों का दोष होता है। अगर मान लीजिए जिस तरह हवन होती है तो पूर्णाहुति की जैसे घी की जलने की गंध आती है, उस तरह की गंध आती है तो कुल देवी देवताओं का दोष होता है। तो ऐसे यह गंध का ज्ञान प्राप्त होता है। अगर मछली के गंध आए तो कोई बैताल या कोई बाहरी जैसे क्षेत्रपाल के देवताओं का प्रकोप होता है। तो ऐसे इसका ज्ञान प्राप्त किया जाता है। और भी बहुत सारे ऐसे प्रयोग है जिसके द्वारा पूछा लिया जाता है। पर यह है जो दोष ज्ञान का यह मंत्र है, जो कि मिट्टी के गंध के द्वारा पता चल जाता है। ऐसे इस मंत्र का अगर मान लीजिए एक कनेर के पुष्प के ऊपर इक्कीस बार जाप करके अपने तकियों के नीचे भी रखकर सोते हैं तो जो भी अगर आपके ऊपर कोई भी कामन किया हो तो उस व्यक्ति का चेहरा दिख जाता है और कौन क्रिया की गई है वो भी पता चल जाता है।
अगर मान लीजिए अगर किसी कार्य से जा रहे हैं तो अगर इस मंत्र के द्वारा एक गुलाब के पुष्प के ऊपर फूंक कर अगर उस गुलाब को ले जाते हैं तो आपका सारा बने बिगड़ता हुआ काम भी बन जाता है, चाहे कितना भी आड़ा टेढ़ा काम हो बन जाता है। यह हम लोगों का परीक्षित और प्रमाणित प्रयोग है जो आप सबों के बीच में प्रस्तुति कर रहा हूँ। मैं कोई भी मंत्र दे रहा हूँ वो जन कल्याण हेतु दे रहा हूँ और आशा करता हूँ कि आप हमेशा लाभान्वित हो हमारे मंत्रों के द्वारा, जो कि इसमें एक सूत भर भी मैं छिपाता नहीं, किसी भी मने शब्दों को नहीं छिपाता, ना किसी तरह के किसी मने की तरह का कोई भी ऐसा बनावटी भी नहीं है। जो मैं प्रयोग करता हूँ वही आप सबों के बीच में प्रस्तुति लाता हूँ। अगला जो भी मंत्र होगा वो मैं बहुत ही परखित मंत्र दूंगा और आप सबों के जन कल्याण हेतु। और आशा करता हूँ हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे तो आपकी इच्छा है शेयर करो, सब्सक्राइब करो, चाहे जो भी आपको लगे। हाँ, और ये मंत्र मैं जो है आपको अपने स्क्रीन पर दे रहा हूँ, इसे अच्छी तरह से कंठस्थ करके और आप इसे प्रयोग में लाएं। ये हम लोग हमेशा इसका प्रयोग करते हैं और सफलता के साथ इसका प्रयोग होता है। जय महाकाल, जय माँ कामाख्या।